Okay, then shalom everybody. Welcome to Prayer and Bible meeting. So आज मेरा टॉपिक है how can we give respect to God. Now आप कहते हो कि we know how to give respect to God, हम हर संडे चर्च को जाते हैं, लेकिन वो भी सही है, लेकिन वो सिर्फ एक इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है। इसलिए मैं आपसे फिर से पूछता हूँ, how can we respect God? Anyone? Okay, so एक और क्वेश्चन है, this might be little easier. Why should we respect God? Okay, so I'll only give the answer. So why should we respect God? We should give respect to God because He loves us and He provides everything to us. Amen. As Ezra Bhaiya had shared his testimony that even though uh, his mother doesn't have a job and still God is providing everything to him. Same way, God loves us and इसलिए वो हमको सब कुछ देते हैं। हमारे पूछने के पहले वो he gives us everything. So अभी थोड़े पॉइंट्स हैं मेरे पास जो मैं कहने वाला हूँ। सो पहला पॉइंट जो है, go to church every Sunday, तो वो हम करते हैं, वो अच्छी चीज़ है। तो फिर जब हम चर्च को जाते हैं हमको अच्छा कपड़े पहनना चाहिए। जब हम कोई भी प्रेयर मीटिंग या फिर जब हम चर्च को जाते हैं, बहुत बार मैंने देखा है, मीन्स हम जिसको मैं जानता हूँ, बहुत बार मैंने देखा है कि अ, लोग वो आते हैं, मीन्स वैसे बस नॉर्मल टी शर्ट पहनते हैं, शॉर्ट्स पहन के आते चर्च को। वो एक गलत चीज़ है। We should come in front of God in a good and decent manner. हमको अच्छे तरीके से आना चाहिए, इन अ क्लीन मैनर। और तीसरा पॉइंट जो है, we should pray every day in the morning, afternoon, evening और रात को। चौथा पॉइंट जो है, हमको शबात देखना चाहिए जो, और टेन कमांडमेंट्स को भी देखना चाहिए, सारे कमांडमेंट्स को हमको फॉलो करना चाहिए। पांचवा पॉइंट जो है, अ, जब भी हम वी मस्ट प्रे बिफोर, हमको खाना खाना चाहिए, अ, हम हमारे खाने के पहले, और प्रार्थना करना चाहिए खाने के बाद। तो फिर आप अ, बोलते हो कि मैं प्रार्थना करता हूँ खाना के पहले, मैं खाने के बाद की प्रार्थना करूँ। अब मैं आपको बताता हूँ अ, क्यों हमको प्रार्थना चाहिए, अ, प्रार्थना करना चाहिए हमारे खाने के बाद, क्योंकि ये सेम चीज़ जब परमेश्वर वो जब वो धरती पर थे, उन्होंने वो सेम चीज़ किया और उन्होंने अपने डिसाइपल और जो भी उनके फॉलोअर्स थे उन सबको बोला, जब भी तुम खा खाना खाते हो तुमको प्रार्थना करना चाहिए उसके पहले और उसके बाद। इसलिए हमको भी करना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर ने हमको सारे तीन मील्स हमको दिया है खाने को, हमको स्नैक्स दिया खाने को। ऐसे बहुत लोग हैं जो गरीब लोग हैं, उनके पास खाना नहीं है। इसलिए हमको वी शुड बी थैंकफुल, हमको धन्यवाद करना चाहिए परमेश्वर का दो बार, वो खाना के पहले और खाने के बाद।
Amen, amen.
आमीन। और छठवां पॉइंट मेरा है कि जब भी हम कोई प्रेयर मीटिंग में हैं या फिर हम चर्च को जाते हैं, बहुत बार मैंने भी देखा है कि लोग वो पीछे जाके वो गेम्स खेल रहे मोबाइल पर, ऐसे वो बस खेल रहे अपने दोस्तों के साथ, वो बोल रहे ये करो वो करो मोबाइल पर। और ये सही चीज़ नहीं है कि मीटिंग्स के वक्त हम गेम्स खेल रहे हैं। जब हम चर्च या फिर हम प्रेयर मीटिंग्स के लिए जा रहे हैं, हम परमेश्वर के लिए जा रहे हैं, we are going to spend time on him, क्योंकि वो हमसे प्यार करते हैं। और when we spend time on God, he will also give time to us.
Amen, amen.
Amen. तो इसलिए हमको गेम नहीं खेलना चाहिए। और वो ऐसे बहुत गंदा भी दिखता है कि हम आ, क्योंकि बहुत लोग जो पास्टर के बेटे वो भी ऐसे चीज़ें करते कि वो मीटिंग के वक्त वो पीछे हॉल में जाके वो गेम्स खेलते हैं अपने दोस्तों के साथ। वो एक गलत चीज़ है, वो करना नहीं चाहिए। जो भी मीटिंग हम अटेंड करें हमको अटेंड करना चाहिए, हमको खेलना नहीं चाहिए। और सेवन पॉइंट है, we must pray and thank God जब एक नया आइटम हमारे घर में आता है। और जब भी हमको एक नया घर भी मिलता है, हम आ, उसके लिए भी प्रार्थना करते हैं, हम लोगों को बुलाते हैं खाना के लिए। हमको वैसी चीज़ें करना चाहिए। जब भी एक छोटा चीज़ भी आता है हमारे घर में, जैसे कि एक टीवी हो या फिर जब एक साइकिल हो, व्हीकल हो, जो भी चीज़ है जो हमारे घर में आता है, हमको उसके उस चीज़ के लिए धन्यवाद देना चाहिए, क्योंकि हमारे परमेश्वर जो है, he is the living God and वो हम वो हमको सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है। आमीन,
Amen, amen, amen.
आमीन। वो हम he provides everything to us, इसलिए हमको उनको धन्यवाद देना चाहिए। और आठवां पॉइंट है, जब भी हम प्रेयर मीटिंग में हम अटेंड करते हैं, कभी आ, कभी भी जो होस्ट है वो आपको बोलते हैं कि आप ये करो या फिर आप ये पढ़िए, ये प्रार्थना करिए, और हमको ये चीज़ दिल से करना चाहिए।
Yes.
बहुत बार स्कूल में भी आपके टीचर ने एक, आपको बोला होगा कि जो भी चीज़ आप करते हो आप अपने दिल से करो। सेम चीज़ आप परमेश्वर के वर्ड के लिए करो। जो भी, भी आप करते हो आप अपने पूरे दिल से करो और अपने पूरे सोल से करो, अपने पूरे माइंड से। आमीन, आमीन।
Amen.
और नाइन पॉइंट बहुत इम्पोर्टेंट है, लव हिम। हमको परमेश्वर से प्यार करना चाहिए।
और लास्ट पॉइंट जो है, स्पेंड टाइम ऑन हिम। अभी साम हंड्रेड जो है हमको मालूम होना चाहिए। अब वर्स टू में क्या कहता है, किसी को मालूम है? साम हंड्रेड वर्सेस टू। ठीक है, साम हंड्रेड वर्सेस टू में कहता है serve the Lord with gladness, come before his presence with singing, जो हमने किया। आमीन,
Amen, amen.
आमीन। फिर ही परमेश्वर हमको आशीर्वाद देगा, क्योंकि बहुत बार we take things for granted. तो उसका मीनिंग आप सबको पता होगा, जिसको नहीं पता है, बहुत बार जब भी सारी चीज़ें जो हमारे पास है, यहाँ तक जो भी हम चीज़ें यूज़ करते हैं, हमारा बुक्स जो है, वो सब चा-, सारी चीज़ें परमेश्वर ने हमको प्रोवाइड किया है। और बहुत बार हम बस लेते हैं और, अ, परमेश्वर को प्रार्थना नहीं करते, उसके लिए धन्यवाद नहीं देते हैं, इसलिए परमेश्वर को अच्छा नहीं लगता, because in God has feelings. जब भी हम गलत चीज़ें करते हैं उनको भी बुरा लगता है। तो इसलिए हमको अपना दिल जो है वो उसको साफ रखना चाहिए और, अ, परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहिए सारी चीज़ें के लिए जो हमको मिल, मिलता है। एक बार, अ, स्कूल में क्या हुआ था, मेरे स्कूल में मैं मेरे दोस्त के साथ बैठा था और वो एक कैथलिक है, और, अ, कोरोना के पहले हम उसके पहले भी बैठते थे साथ में, इसलिए उस वक्त मैंने उसको बोला था before your food pray. So वो करता था और मैंने उसको बोला ये जो सारी चीज़ें तेरे पास है वो सब सारी चीज़ें यीशु ने तेरे को प्रोवाइड किया है। तो उसने हाँ बोला। वो फिर हर रोज़ वो प्रार्थना करता था अपने खाने के लिए। अभी जब हम लॉकडाउन के बाद मिले स्कूल में, मैंने उसको पूछा कि who has provided you this food, who has provided you with this food. तो फिर उसने उस दिन एक सैंडविच लाया। फिर मैंने उसको पूछा who has provided sandwich to you. फिर उसने बोला my father made it for me, मेरे बाप ने मुझे मेरे लिए बनाया। तो फिर आई सेड हाँ, उस उन्होंने बताया बनाया, लेकिन who has provided the grains to make the bread and जो भी उसके अंदर था या फिर जो चिकन था या फिर जो भी है वो सारी चीज़ें किसने प्रोवाइड किया। फिर वो ब्लैंक था। मैंने उसको बोला कि यीशु ने सब कुछ प्रोवाइड किया, Jesus Christ has provided everything for us. तो उसने बोला नहीं, my father made it for me, and he kept arguing for me like this for at least half an hour, and then he didn't listen. I kept telling him that God is the provider of everything. I kept telling him, he didn't want to listen. But we should be obedient to the word of God. Amen.
Amen, amen.
Because when we give respect to God, we will have a testimony in our life. And even my family has had many testimonies in my life.
Amen, amen.
And also एक चीज़ मैं बोलूँगा आपको, मेरे जो दादाजी हैं उनके जो ग्रैंड मदर है और अ, उनके ग्रैंड मदर जो है उनके साथ एक और आई थिंक उनके सिस्टर थे। एक बार अ, एक लड़क एक छोटा लड़का था जो मर गया था। तो फिर मेरे अ, मेरे जो ग्रेट ग्रैंड मदर है वो इतना स्पिरिट में थे, उन्होंने वो ब- बच्चे के लिए प्रार्थना किया और वो वापस जीने लगा। आमीन।
Amen. Amen.
So uh, my great grandmother, she prayed for that kid and he came back to life.
All praise.
So that is because वो उन अ, वो परमेश्वर को रिस्पेक्ट करते थे। आमीन। इसलिए हमको भी रिस्पेक्ट देना चाहिए।
Amen.
और कैसे मैंने बहुत बार शेयर किया और बोला कि हमको अ, एक मस्टर्ड सीड के जैसे रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट और प्यार होना चाहिए परमेश्वर के लिए, फिर ही मीन्स हम ऐसी चीज़ें कर सकते हैं। और अ, अ, मेरे जो दादाजी उनकी बहन जो है उन्होंने ये एक चीज़ विटनेस भी किया उनके आँख के सामने कि जो एक मरा हुआ लड़का था कि अ, उन्होंने प्रार्थना किया और उन्होंने देखा कि वो मरा हुआ था। उसने इधर फिंगर भी डाला और देखा उसका ऑक्सीजन नहीं आ रहा, तो फिर वो कंफर्म था। उसे उसको बहुत हिलाया, वो उठ रहा नहीं था। लेकिन जब उन्होंने प्रार्थना किया मेरे ग्रेट ग्रैंड मदर ने, और उन्होंने देखा था मेरे, और वो बहुत बड़ा टेस्टिमनी वो बहुत साल पहले हुआ था, अ, जब मेरे दादाजी छोटे थे, मीन्स जब वो उनकी टीन्स में थे। तो फिर ऐसी चीज़ें हमको याद रखना चाहिए टेस्टिमनीज, इसलिए हम हमारा जो बच्चे हैं उनको बताना चाहिए और हमको पास ऑन करना जनरेशन टू जनरेशन। और हम और हमको स- सारे लोगों को बताना चाहिए about the word of God.
Yes, yes, amen.
Amen. और हमको परमेश्वर से प्यार करना चाहिए क्योंकि he died for us on the cross. Only एक चीज के वजह से हमको बचाने के लिए और हमारे पाप को क्षमा करने के लिए। और उन्होंने क्रूस पर नहीं मरा होता अ, कलवरी के क्रॉस पर हम आज इधर होते नहीं। We wouldn't have been here if God wouldn't have died on the cross for us. ही परमेश्वर हमसे इतना प्यार करते हैं, हमारे लिए इतना केयर करते हैं वो कि उन्होंने अब वो परमेश्वर के रूप में थे, वो एंजल को बुला भी सकते थे कि ये क्रूस से मेरे को अ, निकाल, इन सबको मार डाल। गॉड को have said that, लेकिन उन्होंने नहीं किया। उन्होंने बोला father forgive them. Same way जब भी लोग हमको अ, हमको कुछ बुरा करते हैं, हमको उनको फॉरगिव करना चाहिए, हमको माफ करना चाहिए उनको। जब हम माफ करते हैं और ये फ्यू चीज हम करते हैं ना, रिस्पेक्ट गॉड को करते हैं, जब हम प्यार करते हैं, फिर ही हमारे जीवन में ऐसे टेस्टिमनीज होगा, फिर ही परमेश्वर हमारे साथ बात करेंगे।
Amen. Amen.
आमीन। इसलिए आपको और भी डिटेल में ये सब्जेक्ट में जाना है तो आप साम 150 पढ़िए और साम 90 जब भी आप फ्री हो। तो फिर जब आप ये दो साम पढ़ेंगे, आप पढ़िए जब भी आप फ्री हैं और आप बस पाँच मिनट निकालिए प्रार्थना करते हुए। Just spend five minutes time in prayer after reading वो chapters and you'll see what will God do to you. Amen.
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 So ऐसे बहुत और वर्सेस है लेकिन ये दो एग्जाम्पल्स है जो बहुत टचिंग है। It touched my heart also. So shalom and God bless everyone.
Shalom. Shalom.
Okay.